नमस्कार दोस्तों स्वागात है आपका टुटोरियल लेडर में तो आजके क्लास में हम लोग देखेंगे पर्षेंटेज के स्मबंद में प्रतिस अस्ता तो संबंद इसके स्वाल है जिसको आज हम लोग हल करेंगे तो चलो यहां पर देखते हैं सबसे पहले की उश्चन दिया हुआ है साथहाड भील्भेन की रुपे ब्यक्त कीजिए पर्षैंटेज है सबसे पहले देखते हैं है पर्षैंटेज क्या है तो मालने do कोई वस्तु है ठीक है तो 100 में किसी वस्तु का जितना भाग होता है वो उसको उतना प्रतिसात हो जाएगा मालो टोटल 100 आम है 100 आम में से रमेश ने 10 आम खा लिया 100 आम में से कितने आम खा लिया रमेश 10 आम तो 10 आम खा लिया तो 100 भाग में से कितने भाग खा लिया रमेशने आम, 10 भाग, तो कितने प्रतिसाथ आम खाया, 10 प्रतिसाथ, कितने प्रतिसाथ आम खा लिया, 10 प्रतिसाथ, ठीक है, तो 100 का 10 भाग क्या हो जाएगा, 10 प्रतिसाथ, उसी तरीके से, अगर माल लो 200 आम है, 200 आम में से 20 आम रमे 20 जो है 200 को कितने भाग है तो लगभग 10 वाग है जैसे 200 बटे अपन लोग 20 कर देंगे ठीक है तो दो दखन 20 कितने भाग है 10 वाग तो कितने प्रतिसात हम खाया 10 प्रतिसात तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं निकाल सकते हैं ठीक है तो इसमें एक चीज याद रखना ह है प्रतिसात को भीन में कैसे बदलेंगे और भीन को प्रतिसात में कैसे बदलेंगे अगर दिया हुआ है एक्स प्रतिसात इस एक्स प्रतिसात को भीन में बदलेंगे तो यह क्या हो जाएगा एक्स बटे 100 100 का भाग देना पड़ेगा ठीक है याद रखना है हमेशा प्रतिसात को भीन में बदलने के लिए कितने का भाग देना पड़ेगा 100 का और भीन को प्रतिसात में बदलने के ल पर्षेंटेज को भीन में बदलेंगे तो सव का बुड़ा हो जाएगा तो चलो यहां पर देखते हैं इधर जैसे अपना दिया हुआ 35 ठीक है 35% 35 पर्षेंट को भीन में बदलेंगे 35 पर्षेंट को अपना लोग भीन में बदलेंगे, तो भीन में बदलने के लिए क्या हो जाएगा, 35 by 100, 5 से काटेंगे, 5 सत्य 35, और 5 से कड़ जाएगा, 20 बार में, तो 7 बटे, 20, जैसका क्या हो जाएगा, अंसर हो जाएगा, ठीक है, उसी तरीके से अगर 125 को बदलेंगे, ठीक है, दूसरा क्या दिया हुआ है, 125, 125, 125 बटे कित्ता हो जाएगा, 100, 100 से भाग देना है, 25 से काटेंगे, 25 पंच 125, और 25 चौक 100, तो 5 बटे, 4 इसका अंसर हो जाएगा, ठीक है, इसको तोड़ेंगे, क्योंकि इसमें आंस की संख्या बड़ी है, और हार की संख्या छोटी है, तो आंस की संख्या चोटी होनी ची इसको तोड़ेंगे, तो 4 पहाड़ा पढ़ो, 5 से जादा नहीं हो, तो 4 एक अंच बार गया, 4 और एक बार फिर भी एक बाज रहा है, तो एक को उपर मिलिख देंगे, और नीचे 4 लिख देंगे, ठीक है, तो एक बटे 4 यह इसका क्या हो जाएगा, अंसर हो जाएगा, उस तो इस तरीके से अपन लोग पर्सेंटेज को किस में चेंज कर सकते हैं, भीन में चेंज कर सकते हैं, आप देखते हैं, दुसरा क्योसन दिया हुआ है, भीन को पर्सेंटेज में चेंज करना है, भीन को पर्सेंटेज में चेंज करना है, तेहां पर 9 भाई कित्ता दिया है, 16 इसको percentage में change करना है ठीक है प्रतिसाद में क्या करना है change करना है तो 9 by 16 into कित्ता कर देंगे 100 100 को गुड़ा कर दो 4 से काटोंगे 4 416 और 4 से काटोंगे कित्ते बार चल जाएगा 25 बार अब ये 25 को 9 से गुड़ा कर देंगे ठीक है 25 को 9 से गुड़ा कर देंगे तो उपर कित्ता आजाएगा 25 और नीचे कित्ता आजाएगा 4 अब इसको काट देते हैं 4 काटेंगे 22 से ज्यादा ना हो 4 का पाणा तो 4 5 20 दो बचेगा 25 बन जाएगा तो 4 शक्का 24 फिर उपार एक बट जाएगा और नीचे कित्ता हो जाएगा 4 तो 56 सही एक बटे 4 यह इसका क्या हो जाएगा अंसर उसी तरीके से यह सेकंड है क्या दिया हुआ है 1 by 2 1 by 2 को किसमे चेंज कर देंगे अपन लोग इसको चेंज करेंगे तो 1 by 2 इंटू कित्ता कर देंगे 100 तो 250 सम कित्ता हो जाएगा 100 तो कित्ता आ जाएगा 50% उसके बाद दिया हो 3 by 5, 3 by 5 को अपन लोग चेंज करेंगे तो इसमें भी कित्ते का गुडा कर देंगे 3 by 5 इंटू 100 को गुड़ा करनेंगे 5, और 25 ए 100, तो बीस तीया, कित्ता हो जाएगा, 60, कित्ता पर्शेंट हो गया, 60%, ठीक है, तो इस तरीके से अपन लोग क्या कर सकते है, पर्शेंटेज को भीन, और भीन को पर्शेंटेज में change कर सकते हैं, तिसरा सवाल, तिसरा सवाल दिया हुआ है, 3 केजी का कितने पर्षेंट बारा है इसके लिए क्या करेंगे सबसे पहले आपन लोग देखते हैं कि अगर तीन केजी 100 का ठीक है अगर 100 का एक सब पर्षेंट निकालेंगे अगर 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 आपन लोग एक सब अगर पर्षेंट निकालेंगे ठीक है तो का लगा है तो हंट्रेड लिखेंगे और काके जाख बुडा कर देंगे और एक सबसेंट को अगर नोग चेंज करेंग तो एक सवाइ इत्ता हो जाएगा हंटेट तो यह सुत्रयाद रखना है 100 का एकस पर्षेंट निकालना है तो 100 गुलित एकस बाइ हंटेट उसी ज़रीकी से किसी भी संख्या के निकालना है ठीक है जैसे माल नोग अपन लोग देखते हैं कि 50 का ये निकालेंगे तो सुरूम 50 लिखने आगा गुड़ा लिखते ह То यहां पर हमुलोग देख ते हैं माना तीन केजी का एकस पर्षेंट जो है वो किता है बारा है अब यहाँ पर क्या करेंगे तीन केजी के एकस पर्षेंट निकालेंगे तीन केजी को अगर ग्राम में चेंज करेंगे तो एक केजी का एक हजार ग्राम होता है एक हजार ग्राम के एक केजी तो तो तीन केजी कितने ग्राम कि होगा 3000 इसका मतलब है 3000 तीन हजार ग्राम को ठीक है अपने को किसमे चेंज करना है तीन हजार ग्राम का जो X percent है, वो क्या हो जाएगा? 12, ठीक है? 3000 gram का X percent जो होगा, कितने gram हो जाएगा? 12 gram, ठीक है? अब 3000 को अपन लोग ये percent, ठीक है? तो 3000 गुडित, X percent को भीन में change करेंगे, X by 100, is equal to क्या हो जाएगा? 12, ठीक है? 3000 gram का X percent बारा है, 3000 gram गुडित X, ठीक है? X का के जाएगा, गुड़ा हो जाएगा, तो X को भीन में change करेंगे, X by 100 is equal to कितना हो जाएगा? 12, तो 2, 0 और 2, 0 क्या हो जाएगा? Cancel, 30 X is equal to हो जाएगा 12, 30 कुधर पक्छानतार कर देंगे, X is equal to 12 by कितना हो जाएगा? 30, 12 by 30, तो इसको काट सो, 2 से काटेगा 6 बार, और 2 से काट जाएगा 15 बार, ठीक है? तो कितना आ गया? 6 बटे 15, अब इसको फिर काट दो, 3 से काट दो, 3 दोने 6, 3 से काट दो, 3 पंचे 15, तो 2 बटे कितना हो जाएगा? 5, ठीक है? तो यहाँ पर 2 बटे 5 परसेंट जो होगा, कितना होगा? 12 बारा ग्राम होगा, अब 2 बटे 5 को, अपन लोग क्या करेंगे? इसको तोडेंगे, तो 0 लगाएगे, पंट लगाएगे, तो 2 में 0 लग जाएगा, 20 बटे 5, तो 5 जोग कितना हो जाएगा? 20, तो 0.5, ठीक है? तो 3 केजी का कितने ग्राम, कितने परसेंट जो है? 12 है, तो कितने % 12 है? 0.5% जो है, वो क्या है? 12 है, तो आप याद रखना है, 3 kg का 0.4% जो होगा, वो कित्ता हो जाएगा? 12, यह हमारा कैनिकल क्या गया? अंसर, ठीक है? तो इस तरीके से भी बन जाएगा, यहाँ पर अगला सवाल दिया हुआ है, किसी भीन के आंस में 10% वृद्धी करने, तथा उसके हार में 12% की कमी कर देने पर भीन का मान 15 बटे 64 हो जाता है, वो भीन क्या है? ठीक है? त्यहाँ पर अपन लोग हल करेंगे, माना भीन जो है, वो A बटे B है, ठीक है? भीन जो दिया हुआ है, उसको क्या मान लेते है? A चलेंगे किसी भीन के आंस में 10% की वृद्धी करेंगे, उस पर वाला A आँस है और B क्या है, हार, अंस में 10%, जैसे एक्चम्पल के तौर पे ठीक है और हबके है, गरहिन अपन लोग 10% घटा देंगे हैं 10%, ठीक है? तो 10% खटा रहेंगे यहाँ पर 200 है तो 100 में 10 कम होगा तो 200 कित्ता कम हो जाएगा 20 तो एक कित्ता हो जाएगा 180 ठीक है 10% उपर क्या कर दिए 10% उपर बढ़ा दिए और 10% क्या कर दिए नीचे खटा दिए तो क्या हो गया 110 बटे 180 तो उसी तरीके से यहाँ पर क्या करना है अगर B निके अंस में 10% की विध्धी कर देंगे तो A में कित्ता हो जाएगा A गूरित 110 हो जाएगा ठीक है कित्ता हो जाएगा A गूरित 110 उसी प्रकार बोल रहा तथा इसके हर में 12% की कमी कर देंगे तो B गूरित क्या हो जाएगा 88 सिंपल यहाँ पर दिया हुआ है A बटे B ठीक है अब A बटे B यह भीन है भीन के अंस में अगर 10% की विध्धी करेंगे तो यहाँ पर A गूरित कित्ता हो जाएगा 110 ठीक है 100 मानके चलते है अंस और हर में 100 का गूरित कित्ता हो जाएगा 110 अगर हर में 12% की कमी कर देंगे तो हर भी को यहाँ पर B के बाद गूरित 100 है मानके चलते हैं अब 100 में 12 घटा देंगे अज कित्ता हो जाएगा 88 ठीक है तो अंस में 10% की विद्धी कर दिये और हर में 10-12% की कमी कर दिये तो भीन अपने को कितना मिल जाता है 15 बटे 64 ठीक है तो यह प्रशना अंसार ऐसा होगा अब इसको काट के देखो 8 से काट होगे 8 हे कमाट 8 हे कमाट 8 से काटेंगे 8-8 64 11 एकम 11 और 11 दाहम 110 तो यहाँ पर मिलेगा 10A अपन B इस इकोल टू 15 बटे यहाँ पर A और B को छोड़ देते हैं 10 कुधर पक छंतर कर देते हैं तो 50 यह 10 आठ से जाकर गुड़ा होगा तो 15 बटेंगे 80 5 से काटेंगे 5 दिया 15 ठीक है 5 से काटेंगे 5 एकम 5 और 5 चक का 30 तो 3 बटेंगे इता हो गया 16 यह हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा ठीक है तो यह क्या है भीन है तो इस तरीके से निकल जाएगा चलो अगला क्योस्चन है एक मेज के अंकित मुल्य में 8 पर्षेंट का टवती करने पर मेज का मुल्य करता है आठ पर्षेंट का टवती करके देता है तो जब आठ पर्षेंट का टवती कर देता है तो मेज का मुल्य कित्ता हो जाता है 400 तो मेज का अंकित मुल्य अपने को ग्याद करना है ठीक है त्यहाँ पर मान लेते हैं माना मेज का अंकित मुल्य एक्स रुपाय है अब मेज का अंकीत मुल्य कित्ता माल एक्स रुपाय है ठीक है तो मेज के अंकीत मुल्य में आठ परसेंट कटवटी करेंगे ठीक है 8% क कटवटी करेंगे तो मेज क कम मुल्य कित्ता हो जाता है 400 हो जाता है ठीक है तब मुल्य कित्ता था एक सः रुपाय था लेकिन 100 से अब 8 percent का टव्टी हो गया 8% कट ओती हो गया, तो मेज का मुल्याब कित्ता हो गया 92% तो 92% मुल्य जो है, वो किसके बराबर है 400 के बराबर है, ठीक है? इसका मतलब है, एक सक जो 92% होगा, वो कित्ता हो जाएगा? चालिस सो तो अपने, अपने लोग एक सक मान निकाल सकते हैं, ठीक है? तो X सक 92% निकालेंगे तो 92 by किता हो जाएगा 100 ठीक है मैं बताया हूँ X सक 92% निकालेंगे तो X गुडित 92 by 100 तो X गुडित 92 by 100 is equal to 92% किता है 400 X का 92% 400 तो यहाँ पे अपर लोग अभी इसको काट लेते हैं ठीक है तो इसको 2 से काट लेते हैं तो 2 चों काट और 2 छक्का 12 इसको 2 से काट लेंगे कितने बार काट जाएगा 50 बार फिर 2 से काट लेंगे 23 दोने 40 फिर 2 से काट लेंगे 25 से काट जाएगा ठीक है तो यहाँ पे अपने को मिलेगा 23 X ठीक है और Y नीचे 25 is equal to 46 यह मिल जाएगा गुड़ा हो जाएगा 46 तो उधार 200 मिल जाएगा 1 से काट 25 इसका मतलाब है मेज का जुएंगे कित मुल्य होगा वो क्या हो जाएगा 5000 रुपए यह हमारा क्या हो गया अंसर हो गया तो इस तरीके से बन जाएगा तो आज का क्लास यही पर complete होता है Thank you